हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है study twenty four seven channel पे। तो हम कुछ इम्पोर्टेंट दो हज़ार बीस के important day देखते हैं, उसके Theme देखेंगे। तो पहला देखते हैं, ग्यारह से सत्रह जनवरी को मनाया गया है राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह। इसका Theme था, इस साल का Theme था bringing change through youth power, युवा शक्ति के माध्यम से परिवर्तन लाना, इसका मेन Theme था। सेकंड है राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी को मनाया गया है। इसका Theme था, दो हज़ार बीस का Theme था channelising youth power for nation building, राष्ट्र निर्माण में युवा शक्ति का इस्तेमाल करना। थर्ड इम्पोर्टेंट है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस चौबीस जनवरी को। चौबीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है और इस बार का Theme था learning for people planet prosperity and peace, लोगों को ग्रह समृद्धि और शांति के लिए सीखना। राष्ट्रीय मतदाता दिवस पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है और पच्चीस जनवरी को नेशनल टूरिज्म डे भी मनाया जाता है। इसका Theme था इस बार का electoral literacy for stronger democracy, लोकतंत्र के लिए निर्वाचन साक्षरता। नेक्स्ट है सेकेंड फरवरी को मनाया गया था वर्ल्ड वेटलैंड डे, विश्व आर्द्र भूमि दिवस। इस बार का Theme था वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी, आर्द्र भूमि और जैव विविधता। विश्व कैंसर दिवस मनाया गया चार फरवरी को। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार का Theme था I am and I will. विश्व रेडियो दिवस तेरह फरवरी को मनाया जाता है हर साल और इस बार का Theme था रेडियो एंड डाइवर्सिटी, रेडियो और विविधता। अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है और इस बार का Theme था वोमेन इन साइंस, विज्ञान में महिलाएं। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इस बार का Theme था I am generation equality realising women's right. Next है बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस बार का Theme था वाटर एंड क्लाइमेट चेंज, जल और जलवायु परिवर्तन। नेक्स्ट है विश्व क्षय रोग दिवस चौबीस मार्च को, यानी वर्ल्ड टी बी डे। इस बार का Theme था it's time, यही सही समय है। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे। इस बार का Theme था सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स।
विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को मनाया जाता है हर साल। इस बार का Theme था क्लाइमेट एक्शन, जलवायु परिवर्तन। पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है और इस बार का Theme था zero malaria start with me, मेरे साथ शुरू होता है जीरो मलेरिया। छब्बीस अप्रैल को मनाया जाता है विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। इस बार का Theme था innovation for a green future. Next है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है और इस बार का Theme था जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर, भय या पक्षपात मुक्त पत्रकारिता। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस बाईस मई को मनाया जाता है। Theme था इस बार का our solution are in nature, हमारा समाधान प्रकृति में है। नेक्स्ट दिवस है विश्व तंबाकू निषेध दिवस इकतीस मई को, नो टोबैको डे। इस बार का Theme था protection of younger generation, focusing on protecting youth from industry manipulation and preventing them. Next है फ्रॉम टोबैको एंड निकोटिन्स, युवाओं को इंडस्ट्री के हथकड़ी से बचाना और उन्हें तंबाकू निकोटिन सेवन से रोकना। नेक्स्ट है विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को। इस बार का Theme था बायोडाइवर्सिटी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि पर्यावरण के लेकर के सभी लोग, पूरी दुनिया चिंतित है, हर देश कार्बन न्यूट्रल होना चाह रहा है। नेक्स्ट है विश्व महासागर दिवस आठ जून को। Theme दो हज़ार बीस इनोवेशन फॉर सस्टेनेबल ओशियन, एक सतत महासागर के लिए नवाचार। नेक्स्ट है फोर्टीन जून को विश्व रक्तदाता दिवस, theme save blood save lives. चौदह जून को है विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। इस बार का Theme था सतत सतत विकास लक्ष्य थ्री, स्वस्थ जीवन सुनिश्चित करना, सभी उम्र के लोगों के लिए कल्याण को बढ़ावा देना। सतत विकास लक्ष्य फाइव, लिंग समानता हासिल करना, सभी महिलाओं और लड़कियों को सशक्त बनाना। नेक्स्ट है विश्व हेपेटाइटिस डे अट्ठाईस जुलाई को मनाया जाता है। इस बार का Theme था हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। नेक्स्ट है विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त को मनाया जाता है। इस बार का था supporting breast feeding for healthier planet. आजकल मदर जो है बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवाती है, इसलिए इसलिए लिए अलग से एक दिन बनाया गया है एक से सात अगस्त, ताकि मदर्स अपने बच्चों को दूध पिलाएं। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को। देखिए दोस्तों, यहाँ पे राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी को, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को, दोनों को याद रखिएगा। एक आता है नेशनल, जो स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर होता है बारह जनवरी को, एक होता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को। इस बार का Theme था youth engagement for global action. अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर को मनाया जाता है।
इस बार का Theme था literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond, Covid nineteen संकट और उससे साक्षरता शिक्षण और शिक्षा। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर। नेक्स्ट है विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर। विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर और नेशनल पर्यटन डे होता है पच्चीस जनवरी। ये दोनों एक साथ याद रखेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पच्चीस जनवरी को नेशनल पर्यटन दिवस, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, और सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस। इस बार का Theme था टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट, पर्यटन और ग्रामीण विकास। नेक्स्ट है विश्व हृदय दिवस उनतीस सितंबर को मनाया जाता है। इस बार का Theme था use heart to beat cardiovascular disease, हृदय रोग को हराने के लिए हृदय का उपयोग करें। नेक्स्ट है विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस दस अक्टूबर को मनाया जाता है। इस बार का Theme था मेंटल हेल्थ फॉर ऑल, सभी के लिए मानसिक स्वास्थ्य। नेक्स्ट है इलेवेंथ अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। देखिए दोस्तों, चौबीस अक्टूबर चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है और ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, दोनों को रिलेट करके याद करना है। चौबीस अक्टूबर को राष्ट्रीय बालिका दिवस, चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। इस बार का Theme था my voice our equal future, मेरी आवाज़ हमारे समान भविष्य। नेक्स्ट है ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे पंद्रह अक्टूबर को। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। इस बार दो हज़ार बीस का Theme था हैंड हाइजीन फॉर ऑल, सभी के लिए स्वच्छ हाथ। हाथ धोकर के खाना खाना चाहिए, इससे नाइन्टी परसेंट बीमारियां नहीं होती है, क्योंकि सारी बीमारियों की शुरुआत पेट से ही होती है। इसलिए हाथ अच्छे से वाश करके खाने खाने से पहले हाथ अच्छे से धोना चाहिए। विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर। इस बार का Theme था grow nourish sustain together. Next है विश्व मधुमेह दिवस फोर्टीन नवंबर। चौदह नवंबर को इस इस दिन जवाहरलाल नेहरू का बर्थडे भी मनाया जाता है और चिल्ड्रंस डे भी मनाया जाता है। और विश्व मधुमेह दिवस चौदह नवंबर। इस बार का Theme था the nurse and diabetes. Next है विश्व शौचालय दिवस उन्नीस नवंबर को मनाया जाता है। इस बार का Theme था sustainable sanitation and climate change, सतत स्वच्छता और जलवायु परिवर्तन। विश्व शौचालय दिवस उन्नीस नवंबर, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। उसके बाद नेक्स्ट है एक दिसंबर विश्व एड्स दिवस। विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर, ग्लोबल सॉलिडरिटी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। इस बार का Theme था global solidarity share responsibility. Next है पाँच दिसंबर विश्व मृदा दिवस, इस बार का Theme था keep soil alive protect soil biodiversity, मिट्टी को जीवित रखना, मिट्टी को जैव विविधता की रक्षा करना। ग्यारह दिसंबर नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, इस बार का Theme था माउंटेन बायोडाइवर्सिटी। नेक्स्ट है चौबीस दिसंबर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, चौबीस दिसंबर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, इस बार का Theme था सस्टेनेबल कंज्यूमर, अस्थायी उपभोक्ता। ठीक है दोस्तों, तो इतना ही था। इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन Theme और डेज important days थे। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं, important days और इस बार का Theme क्या था, चाहे बी पी एस सी ले लीजिए या एस एस सी के एग्ज़ाम ले लीजिए, रेलवे के एग्ज़ाम ले लीजिए, तो इन सारे डे को एक एक से दो बार देखिएगा, सारा दिमाग में आपका सेट हो जाएगा। Thank you दोस्तों।